सब्सक्राइब कर लीजिए Rv चैनल को इस लाल बटन को दबा के, इसके साथ जो घंटी के निशान इसे भी दबा दिएगा ताकि नए स्मार्टफोन्स की वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है Rv. आज इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी के लिए लेकर आया हूं दो बहुत ही ज़्यादा बढ़िया मोबाइल्स Realme और पोको की तरफ से। Poco M2 Pro जो अभी हाल ही में लॉन्च हुआ है, दूसरा है Realme का एक बहुत ज़्यादा अच्छा मोबाइल Realme X2। तो दोस्तों इस वीडियो में मैं इन दोनों मोबाइल्स में Comparison करके आपको बताऊंगा इन दोनों में क्या-क्या कमियां हैं, क्या-क्या अच्छाइयां हैं और आपको कौन से लेना चाहिए। तो अगर आप एक मोबाइल खरीदने की सोच रहे हैं तो वीडियो को आप एंड तक देखते रहिएगा। Poco M2 Pro आपको मिल जाएगा चौदह हज़ार में, Realme X2 अट्ठारह हज़ार का है, दोनों में चार हज़ार का फ़र्क है। चलिए देखते हैं अट्ठारह हज़ार में इसके साथ क्या-क्या मिलता है। तो सबसे पहले मिलता है एक मिनी बॉक्स, जिसमें आपको अंदर की तरफ रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल, एक दिया गया है काफ़ी अच्छी क्वालिटी में कवर। इसके बाद मिलता है मोबाइल जो मेरे पास है ब्लू कलर में। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये वाइट कलर में डेटा केबल, इसकी क्वालिटी तो बहुत ज़्यादा अच्छी है और इसके साथ आपको टाइप सी केबल दी गई है, लेंथ भी इसकी काफ़ी बढ़िया है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में काफ़ी अच्छी बिल्ड क्वालिटी का चार्जर, काफ़ी हैवी चार्जर है ये। अब दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल में आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट भी मिलता है और एक तीस वाट का फास्ट चार्जर मोबाइल के साथ बॉक्स के अंदर ही दिया गया है। तो चार्जर तो इसके साथ आपको बहुत अच्छा दिया गया है। तो ये सारा सामान आपको मिलता है Realme X2 के साथ अट्ठारह हज़ार में। तो रेट के हिसाब से देखा जाए तो बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं इस मोबाइल के साथ आपको काफ़ी बढ़िया ही दिए गए हैं। टाइप सी केबल भी है बहुत अच्छी क्वालिटी में, दूसरा फास्ट चार्जर भी बहुत अच्छा है। चलिए देखते हैं अगर आप चार हज़ार और कम खर्च करते हैं तो Poco M2 Pro के साथ क्या क्या मिलता है। तो जैसे आप अनबॉक्स करते हैं Poco M2 Pro को, इसमें भी आपको सबसे पहले एक मिनी बॉक्स मिलता है जिसमें लगा हुआ है एक सिम इजेक्टर टूल, अंदर रखे हुए मिल जाते हैं कुछ यूज़र मैनुअल इस तरीके से। कवर की क्वालिटी इसके साथ आपको नॉर्मल मिलती है, ज़्यादा अच्छी क्वालिटी का कवर Realme के साथ है। इसके बाद मिलता है मोबाइल, ये भी मेरे पास ब्लू टाइप के कलर में है। डिटेल लुक हम अभी देखेंगे, उससे पहले देख लेते हैं बॉक्स के अंदर आपको दी गई है ये डेटा केबल, इसकी भी लेंथ और क्वालिटी दोनों बहुत ज़्यादा अच्छी हैं और इसके साथ भी आपको टाइप सी केबल दी गई है। इसके बाद आपको आखिर में रखा हुआ मिल जाता है ये वाइट कलर में काफ़ी हैवी चार्जर। अब दोस्तों अच्छी चीज़ ये है इस मोबाइल में भी आपको फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट दिया गया है और Realme के X2 के साथ आपको तीस वाट का फास्ट चार्जर मिलता है, इसके साथ तैंतीस वाट का। तो चार्जर इसके साथ भी आपको बहुत अच्छा मिल जाता है। बाकी दोस्तों बिल्ड क्वालिटी मुझे थोड़ी सी और ज़्यादा अच्छी लगी Realme X2 के चार्जर की। तो ये सारा सामान आपको मिलता है Poco M2 Pro के साथ चौदह हज़ार में। अब रेट के हिसाब से देखा जाए तो इन दोनों मोबाइल्स में बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं वो आपको Poco M2 Pro के साथ ज़्यादा बेटर मिलते हैं, क्योंकि इसके साथ भी आपको फास्ट चार्जर बहुत अच्छा मिलता है, टाइप सी केबल भी है और इसकी कीमत चार हज़ार कम है। तो रेट के हिसाब से इन दोनों मोबाइल्स में Poco M2 Pro के साथ ही बॉक्स के कंटेंट ज़्यादा अच्छे दिए गए हैं। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों डिज़ाइन के बारे में। तो इन दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको ग्लास लुक मिलता है गोरिल्ला ग्लास की प्रोटेक्शन के साथ। तो डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो दोनों ही में बहुत ज़्यादा अच्छी दी गई है और लुक वाइज डिज़ाइन आप देख सकते हैं। Realme के X2 में आपको ब्लू कलर बहुत ज़्यादा अच्छा मिल जाता है, आप देख सकते हैं लाइट की रिफ्लेक्शन इसके बैक पैनल पर काफ़ी बढ़िया लगती है। Realme X2 में आपको ब्लू कलर के साथ साथ पर्पल कलर का इफेक्ट दिया गया है। वहीं दूसरी तरफ Poco M2 Pro में भी आपको ब्लू कलर बहुत अच्छा मिल जाता है। इसमें आपको थोड़ी छोटी छोटी लाइनिंग्स भी देखने को मिलती हैं अब दोस्तों डिज़ाइन की क्वालिटी तो दोनों में ही अच्छी है, बाकी कलर की बात है कि आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका कलर ज़्यादा अच्छा लगा। इसके अलावा बात करें कैमरे के बारे में तो Realme के X2 में आपको पीछे की तरफ चार कैमरे मिलते हैं, जिसमें पहला है चौंसठ मेगापिक्सल का, दूसरा आठ मेगापिक्सल का, बाकी के दो कैमरे हैं इसके दो दो मेगापिक्सल के। इसका फ्रंट कैमरा है बत्तीस मेगापिक्सल का। कैमरे की परफॉर्मेंस आपको Realme X2 में बहुत ज़्यादा अच्छी मिल जाती है। कैमरे में ये मोबाइल बहुत ज़्यादा अच्छा है। वहीं दूसरी तरफ Poco M2 Pro में भी आपको पीछे की तरफ चार कैमरे दिए गए हैं, जिसमें पहला कैमरा है 48 मेगापिक्सल का, दूसरा 8 मेगापिक्सल का, तीसरा 5 और चौथा 2 मेगापिक्सल का। इसका फ्रंट कैमरा है 16 मेगापिक्सल का। दोस्तों कैमरे की परफॉर्मेंस इस मोबाइल में भी आपको काफ़ी अच्छी मिल जाती है। फिर भी इन दोनों मोबाइल्स में आपको ज़्यादा बढ़िया कैमरा दिया गया है Realme X2 के अंदर ही। अगर आपको कैमरे की वजह से ही मोबाइल लेना है, कैमरा आपके लिए सबसे ज़्यादा मैटर करता है, तो इस चीज़ में Realme का X2 ज़्यादा बेटर है। इसके अलावा दोस्तों आप देख सकते हैं कंप्लीट डिज़ाइन। आपको इन दोनों मोबाइल्स में किसका डिज़ाइन ज़्यादा अच्छा लगा आप मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मुझे डिज़ाइन को लेकर Poco M2 Pro ज़्यादा पसंद आया। बात करें दोस्तों डिस्प्ले के बारे में तो Realme के X2 में आपको डिस्प्ले साइज़ मिलता है 6.4 इंचेस के आसपास। Poco M2 Pro में आपको डिस्प्ले साइज़ दिया गया है 6.67 इंचेस का। तो दोस्तों डिस्प्ले साइज़ में Poco M2 Pro थोड़ा सा और बड़ा है, लेकिन Realme के X2 में आपको AMOLED display मिलती है, Poco M2 Pro में आपको IPS display दी गई है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी ज़्यादा अच्छी है Realme X2 की। बात करें दोस्तों यूज़र इंटरफेस के बारे में तो यूज़र इंटरफेस कुछ इस तरीके से मिलता है। दोनों ही मोबाइल्स में आप ऐसे ऊपर की तरफ स्वाइप करेंगे आपको सारी एप्लीकेशंस मिल जाती हैं। दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको ऐप ड्रॉर दिया गया है, लेकिन मुझे इन दोनों मोबाइल्स के अंदर यूज़र इंटरफेस ज़्यादा बेटर लग रहा है अभी Poco M2 Pro के अंदर। हालांकि Realme X2 के अंदर Realme UI का अपडेट आ चुका है, तो अगर आप ये मोबाइल लेते हैं तो इसके यूज़र इंटरफेस के अंदर भी आपको स्मूथनेस और ज़्यादा बेटर मिल जाएगी Poco M2 Pro की तरह। तो यूज़र इंटरफेस के अंदर दोनों मोबाइल्स अच्छे हैं। इसके अलावा दोस्तों दोनों मोबाइल्स के डिस्प्ले बिल्कुल फुल ब्राइटनेस करके मैं आपको करीब से दिखा देता हूँ। सबसे पहला फ़र्क है डिज़ाइन को लेकर। Realme X2 में तो आपको नॉच वाला डिज़ाइन मिलता है जो काफ़ी कॉमन है, लेकिन Poco M2 Pro में आपको डिस्प्ले के अंदर ही कैमरा दिया गया है बीच में। तो दोस्तों डिस्प्ले का डिज़ाइन ज़्यादा लेटेस्ट है Poco M2 Pro का, लेकिन डिस्प्ले के अंदर क्वालिटी ज़्यादा मैटर करती है, साइज़ से भी और डिज़ाइन से भी ज़्यादा, और वो चीज़ आपको ज़्यादा अच्छी मिलती है Realme X2 के अंदर ही। कलर्स आप देख सकते हैं, वैसे तो Poco M2 Pro के डिस्प्ले के भी अच्छे हैं, लेकिन ज़्यादा बेटर Realme X2 के ही हैं। तो डिस्प्ले को लेकर Realme X2 ज़्यादा बेटर है Poco M2 Pro से। इसके अलावा लेफ्ट साइड से आप देखेंगे दोनों मोबाइल्स को आपको सिम की ट्रे दी गई है। Realme X2 में आपको वॉल्यूम के बटन्स इस तरफ ही मिलते हैं। दोनों में सिम की ट्रे ऐसी दी गई है जिसके अंदर आप दो सिम कार्ड, एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ एक साथ लगा सकते हैं। ये दोनों में खूबी है। नीचे की तरफ से आप देखेंगे तो दोनों मोबाइल्स में charging port, speaker, mic, headphone jack दिया गया है। साइडों से भी बिल्ड क्वालिटी आपको दोनों की काफ़ी अच्छी मिल जाती है। राइट साइड से आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन्स दिए गए हैं Poco M2 Pro में और दोनों में पावर के बटन्स हैं। लेकिन दोस्तों Poco M2 Pro में आपको फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में ही दिया गया है पावर के बटन के अंदर। हालांकि Realme X2 में आपको डिस्प्ले के अंदर मिलता है।
आप मुझे कमेंट करके बताइएगा आपको डिस्प्ले के अंदर फिंगरप्रिंट स्कैनर पसंद है या फिर साइड में। ऊपर की तरफ आपको दोनों में नॉइस कैंसिलेशन माइक दिया गया है। Poco M2 Pro में आपको I R blaster भी मिल जाता है, जिससे आपका एम आई रिमोट आराम से काम कर जाएगा। आप टीवी वगैरह आप इस मोबाइल से चला सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों Realme X2 में आपको एंड्रॉइड का नाइन पाई वर्जन दिया गया है। Poco M2 Pro में एंड्रॉइड का लेटेस्ट वर्जन है एंड्रॉइड 10, लेकिन Realme X2 का भी अपडेट आ चुका है, तो अगर आप ये मोबाइल भी लेते हैं तो इसको भी आप अपडेट कर सकते हैं। तो इस चीज़ में दोनों मोबाइल्स अच्छे हैं। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में, तो Realme X2 के अंदर आपको बैटरी मिलती है चार हज़ार एम एच की। इस मोबाइल के अंदर आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये मोबाइल काफ़ी अच्छा है। वहीं दूसरी तरफ Poco M2 Pro के अंदर आपको बैटरी मिलती है पाँच हज़ार एम एच की। इसके अंदर भी आपको एक दिन का बैटरी बैकअप आराम से मिल जाता है। बैटरी में ये मोबाइल भी काफ़ी अच्छा है और ज़्यादा बेटर आपको मिल जाता है Poco M2 Pro battery को लेकर। बात करें दोस्तों प्रोसेसर के बारे में, तो Poco M2 Pro के अंदर आपको दिया गया है Snapdragon 720G processor. Realme X2 के अंदर आपको मिलता है Snapdragon 730G processor. अब देखिए, अगर आप एक बहुत ज़्यादा हैवी यूज़र हैं, आपको गेमिंग वगैरह पसंद है या आपका बहुत ज़्यादा हैवी यूज़ है, तो इन दोनों मोबाइल्स में आपको बहुत ज़्यादा अच्छी परफॉर्मेंस मिलेगी। हैंग होने की दिक्कत इन दोनों मोबाइल्स में आपको बहुत ही ज़्यादा कम मिलेगी, क्योंकि प्रोसेसर दोनों ही मोबाइल्स के अंदर आपको बहुत अच्छा दिया गया है। हालांकि ज़्यादा बेटर प्रोसेसर Realme X2 के अंदर है, लेकिन इतना ज़्यादा खास फ़र्क भी नहीं है। प्रोसेसर को लेकर दोनों ही मोबाइल्स बहुत ज़्यादा अच्छे हैं। तो दोस्तों ये सारी खूबियाँ कमी आपको मिलती हैं दोनों मोबाइल्स में। चलिए बात कर लेते हैं सबसे मेन चीज़ आपको इन दोनों में से कौन सा लेना चाहिए कौन सा नहीं। तो देखिए, सबसे पहले तो मैटर ये करता है कि जो आपकी मेन ज़रूरत की चीज़ है वो किस मोबाइल में ज़्यादा अच्छी है, Realme के अंदर या फिर पोको में। इसके बाद आपको भरोसा किस कंपनी पे ज़्यादा है, Realme पे या फिर पोको पे। बाकी दोस्तों एक चीज़ का आप ख्याल रखिएगा, Poco M2 Pro में आपको चौदह हज़ार में चार जी बी रैम चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज मिलती है। Realme X2 में भी आपको अट्ठारह हज़ार में चार जी बी की रैम चौंसठ जी बी की इंटरनल स्टोरेज दी गई है। रेट के हिसाब से देखा जाए तो Poco M2 Pro इस चीज़ में ज़्यादा बेटर है। Realme X2 के अंदर अट्ठारह हज़ार में छः जी बी रैम एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज होनी चाहिए थी। चलिए बात कर लेते हैं दोस्तों आपको कौन सा लेना चाहिए। तो देखिए, अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का डिज़ाइन, तो डिज़ाइन में दोनों अच्छे हैं, आप दोनों में से कोई से भी ले सकते हैं। कम कीमत में Poco M2 Pro भी आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा अच्छे डिज़ाइन को लेकर। लेकिन अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का कैमरा, तो मैं आपसे कहूँगा आप Realme X2 खरीदिएगा, ये मोबाइल आपके लिए ज़्यादा अच्छा रहेगा। इसके अलावा अगर आपके लिए डिस्प्ले मैटर करती है तो डिस्प्ले की क्वालिटी भी आपको Realme X2 में ज़्यादा अच्छी दी गई है। अच्छी डिस्प्ले के लिए भी आप Realme X2 खरीदिएगा। लेकिन दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करती है मोबाइल की बैटरी, तो बैटरी में दोनों अच्छे हैं और Poco M2 Pro की कीमत कम है। अच्छी बैटरी के लिए आप Poco M2 Pro खरीदिएगा और इसके साथ भी आपको फास्ट चार्जर बहुत अच्छा मिल जाता है Realme X2 की तरह। इसके अलावा दोस्तों अगर आपके लिए मैटर करता है मोबाइल का प्रोसेसर, तो प्रोसेसर के अंदर इन दोनों में इतना फ़र्क नहीं है जितना रेट में फ़र्क है चार हज़ार का। तो अच्छे प्रोसेसर के लिए मैं आपको सजेस्ट करूँगा Poco M2 Pro खरीदिएगा। तो इनकी कीमतों को देखें तो Realme X2 में आपको दो चीज़ अच्छी दी गई हैं, एक तो अच्छी डिस्प्ले, दूसरा बहुत अच्छा कैमरा। अगर आपके लिए दो चीज़ें ही मैटर करती हैं तो आप Realme X2 लीजिएगा। लेकिन अगर आपके लिए ये तीन खूबियाँ मैटर करती हैं, अच्छा डिज़ाइन, अच्छा प्रोसेसर और अच्छी बैटरी, तो ये तीन चीज़ें आपको Poco M2 Pro में कम कीमत में ही मिल जाती हैं। तो ये तीन चीज़ें इस मोबाइल में अच्छी दी गई हैं। अब दोस्तों अगर आपकी ज़रूरत की चीज़ Realme में अच्छी है तो आप Realme ले सकते हैं।
और पोको में अच्छी है तो Poco M2 Pro ले सकते हैं। मुझे इन दोनों मोबाइल्स में फिर भी कीमतों को देखकर Poco M2 Pro ज़्यादा पसंद आया। आप बताइएगा नीचे कमेंट करके आपको इन दोनों मोबाइल्स में कौन सा ज़्यादा पसंद आया, ये चीज़ कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। वीडियो आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो के नीचे जो लाल कलर का बटन है उसे दबा के चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन भी दबा दिएगा ताकि नई वीडियोज़ आप तक पहुँचते रहें। इसके अलावा वीडियो अगर आपको हेल्पफुल लगी तो अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को शेयर कर दिएगा व्हाट्सएप फेसबुक पर। मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।